विरीव के लिए यूटिलिटी स्टोर भी महंगा घी के निर्ख आस्मान पर सबसिडाइज घी 260-355 रुपए फी किलो हो गया दरजाय अबल घी 208 रुपए फी किलो तक महंगा तुकिंग ओयल के निर्खों में 213 रुपए लीटर तक इजाफा कीमत 605 रुपए तक पहुँच गई महंगाई का फुल जोर गरीब बसीत कमजोर आटा चीने घी डाले पहुँच से बहुत दूर अश्याय खुरोनोष के खरीदारी जेब पर भारी ओपन मार्केट में घी 530 रुपए का होक्या हुकुमत महंगाई कम नहीं बढ़ाने के लिए एक दमात उठा रही है शेहरियों का पारा हाई जी 530 रुपए किलो है चावल 220 रुपए कोले है मोटा डाल 200 रुपए किलो है और तरहार देड़ी वगए तक किसी ने भी नहीं बढ़ा है महंगाई का जो मामला है वहीं का वहीं है बलके आगे से पहले से भी खराब हो गया तो अमीद करते हैं कि अल्ला पाक इनको तुफीग दे ये महंगाई को कम करें खुदा के लिए अवाम का सोचें अवाम का भला करें ये महंगाई बिलकुल दुश्मन है अवाम की अवाम परिशान है ये मसायली मसायल बने हुए जब से ये गॉर्मेंट आई गया है बोलते थे हम ये कर देंगा हमारे पास यादू की चड़ी है अब यादू की चड़ी कहा है पेटरॉल की कीमत बढ़ाने से बाकिया शाबी भी असर पड़ा है तो आवाम जए इसमें गुजारा करना बहुत मुश्किल हो गया है एक आम आदमी वो अपनी बच्चों को रोटी देने से कासर हो गया है गेरे लानिया लोड शेडिंग वबाले जान कराची, लाहौर, फैसलाबाब, कोईटा, सुमेर, कई शेहरों में बचली का बहरां, शेहरी लाकों में आठ से दस, देहात में बारा घंटे बचली बचली बन कब अजाब से जान छूटेगी शेहरियों का सवाब इदी के लोड शेटिंग का कोई दुरानिया नहीं है, कोई शेडूल नहीं है किस वक्त जानी है, कारोबार बीली के साथ है, और जनेटर वगारा फोर्ड नहीं कर सकते जब से आया है ना, तो इस मुलक से बचली गाइब हो गी है, कारोबारी तबका इतना परेशान हो गया है, जिसकी कोई हाथ नहीं है जब तक हम आप खुद सही नहीं होंगे ना, जब तक कुछ भी नहीं होगा। और इंतहा की चोरी होती है बिली, इंतहा की चोरी होती है, जो हर गरीब आद भी पहटती है। मुल्क भर में बिजली का शॉर्ट पॉल 6,447 मेगवाट हो गया, बिजली की मजमुई पैदवार 19,525 मेगवाट, तलब 26,000 मेगवाट और बिजली चॉरी और नुक्सानात वाले इलाकों में लोट शेडिंग का दौरानिया ज्यादा पैसलों से कोई नाराज हो या राजी ये उनका मसला है, आईन और कानून के मताबिक पैसले करते हैं, इलेक्शन कमिशन बगएर किसी खौफ और दुबाव के अपना काम जारी रखेगा, नए इंतख्याबात का फैसला हुकुमत में करना है, जब कहा जाएगा इलेक्शन करवा देंगे, पीठी आई अरकान कौमे इसम्बले के स्टीफे अभी तक नहीं मिले, चीफ एलेक्शन कमिशनर सिकंदर सुल्तान राचा की इस सहाफियों से गहर रस्मी गुफ तगू. कि कारूरि इसमत्स वो होग फैसल्स वी चरकान के नृव जीजिए ऑली त्लोगी होगिए लाजुद़ नlog Natler, क्षभी फैट्वोज़ें, क्षभी प्राच कान्ए भॉद्दो ने मिंब्रान के तकरूर के बाद ऐल्चान कमिशन मुकमबल, मेंबर एलेक्शन कमिशन पंजाब और फैबर पक्तून खाने हलफ उठा लिया, बाबर हसन भाइवाना और जुस्टिस रिटाइड एक राम उलाखान से चीफ एलेक्शन कमिशनर ने हलफ लिया. गान तु समफार टुकिश बिस्निसमें आइम वेरी सॉरी पाकिसान में तुर्क कमपनी इसके साथ बुरे रवेए पर माजरत पाक तुर्क तुर्क तिजारती हज्म पांच सौरब डॉलर तक ले जाने का आजम तुर्की के साथ दो तरफा तालुका तिजारत और सर्मायाकारी का फरोग चाहते हैं सर्मायाकारों का रेड कारफिट इस्तेक्बाव करेंगे गैरंटी है हर मुम्किन सहूलत भी देंगे वजिर्याजम का अंकरा में बिजनस फॉरम से खिता मुजिर्याला हमसा शेहबास को अहदे से हटाने के लिए दर्खास्तों की समाथ सुप्रीम कोट ने वाज़ पैसला दिया मुनहर फराकिन का वोट शमार नहीं होगा अब जाहर किसी के पास भी अददी अक्सरियत मौजूद नहीं ये मौामना दुबारा चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन की तरफ ही जाएगा तारीखी केस है पूरा मुल्क अदालत की तरफ देख रहा है बेनिस्टर अलीजफर के दलाई मुकमन चेहबार शुरीफ और अपने खानदान के केसिस में मुदाखलत कर रहे हैं मेगा करप्शन केसिस के निगदानी के लिए जज तायूनात होना चाहिए ने अब कवानी में तर्मीम एन नारो है अब करप्शन के नए रेकर्ड काइम होंगे इमरान खान आजादी मार्श के दौरान घुंडा गर्दी का मुझाहरा किया गया अहतजाज हमारा आईनी हक है तहरीक इंसाफ आज सुप्रीम कोर्ट में दर्खास दायर करेगी जमहुरियत मुस्ताकम होने से ही मौशी खुशाली का फुसूल मुमकिन जहां सियासे इस्तहकाम और पॉलीसियों का तसलसल नहीं होगा तो मुलक कभी तरक्की नहीं कर सकता पाकिसान आईनी हकुमरानी और जमहुरी निजान के लिहास से कमजोर हुआ है विफाकी मजीर एहसन अकबाल का तकरीब से किताब पेट्रोली मस्मुआत महंगी नहीं होंगी हुकुमत का मौझूदा किमते बरकरार रखने का अईलान नोटिफिकेशन जारी पेट्रोल 189 रुपे 86 पैसे डीजल 174 रुपे 15 पैसे लीटर फरोख्त होगा मिट्टी के तेल के निर्ख 155 रुपे 56 पैसे बरकरार रूस से तेल खरीदना ना इंतहाई मुश्किल बजट में उन्हें वापिस ले जाने और टेक्सों में इजाफे का इमकान है पहले माईशत मुस्ताक्म करेंगे फिर एलेक्शन की तरफ जाएंगे वजीर एफिजाना मिस्ता इसमाईल का अमरेकी टीवी को इंटर्वियो